आजम खां की याचिका पर आज सुप्रीम कोट में सुप्रीम कोट में अंतरिम जमानत को लेकर ये सुनवाई होगी जहां आजम ने चुनाव प्रक्रिया के लिए मांगी है अंतरिम जमानत रामपुर सतर सीट से नामांकन कर चुके हैं आजम खा, दो साल से सीतापुर जेल में विबंध हैं आजम खाने कहा है कि उनके खिलाफ मुकदमों में काफी धीमी कारवाई चल रही है इसलिए अंतरिम जमानत जरूरी है रामपुर शहर से आजम सपा से चुनाव लड़ रहे हैं और जहां चुनाव प्रचार के लिए उन्होंने अंतरिम जमानत मांगी है और आज सुप्रीम कोट में इस बाबत सुनवाई होगी देखना होगा कि क्या आज उनकी याचिका कोमंसूरी मिल जाती है क्या उन्हें अंतरिम जमानत मिल जाती है आजम ने चुनाब प्रक्रिया के लिए ये अंतरिम जमानत की मांग की है रामपुर सदर सीट से वे अपना नामांकन कर चुके हैं और अब वे प्रचार में शामिल होना चाह रहे हैं दो साल से वे सीतापुर जेल में बंद हैं आजम खां का कहना है कि उनके खिलाफ मुकदमों में काफी धीमी कारवाई चल रही है और इसी लिए वे चाहते हैं कि कोट उन्हें अंतरिम जमानत दे रामपुर शेहर से आजम खां समाजवादी पार्टी के टिकेट से चुनाब लड़ रहे हैं तो इधिली से बड़ी जानकारी आपको दे रही हैं सुपरीम कोट में आजम खां की अंतरिम जमानत पर आज सुनवाई होनी है जहां चुनाब प्रकरिया के लिए आजम खां ने अंतरिम जमानत मांगी है रामपूर सदर सीर से वे अपना नामांकन कर चुके हैं और अब प्रचार करना चाहते हैं